अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, स्वागत है आप सबका हमारी एक नई वीडियो में। तो आज हम बात करने जा रहे हैं J&K के लिए कुछ नई पोस्ट आई है जो कि एट्थ पास है, टेंथ पास, ट्वेल्थ पास। तो आज हम इसी के रिगार्डिंग बात करेंगे। डिस्ट्रिक्ट वाइज पोस्ट है तो पूरा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की डेली जॉब्स अपडेट आप तक पहुंच सकें। हमारे इस चैनल पे रोज़ जॉब्स अपडेट आती रहती हैं, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने जा रहा है। मैं आपको फिर से एक बार बता दूँ, ये जो है पोस्ट एट्थ पास है, टेंथ पास और ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स के लिए है। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि वीडियो जो है सब तक पहुँच सके। तो चलिए अभी हम बात करते हैं डिवीजन जम्मू में जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं, तो अभी हम इन्हीं के रिगार्डिंग बात करेंगे, कितनी पोस्ट आई है, age limit क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, तो सारा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस जम्मू से ये आई है। Invites online application from unmarried for unmarried male candidates for selection test for Agniveer intake for recruiting year 2023-2024। तो ऑनलाइन जो इसकी रजिस्ट्रेशन वो स्टार्ट है 16 फेब से 15 मार्च तक जो है इसकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रहेगी और जो इसका एग्ज़ाम रहेगा वो 17 अप्रैल को रहेगा 2023 ऑनवर्ड्स। तो यहाँ पर ये भी दिया गया है। अब आ, हम आ, देखते हैं कि जम्मू डिवीज़न में किस किस डिस्ट्रिक्ट में ये पोस्ट आई है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप ये पोस्ट जो है उधमपुर, राजौरी, पुंछ, रियासी, रामबन, डोडा, किश्तवाड़, जम्मू, सांबा एंड कठुआ, जितने भी इन डिस्ट्रिक्ट से जो भी बिलोंग करते हैं तो उनके लिए ये पोस्ट जो है आई है। तो यहाँ पर दिया गया है mobile phone, smart watches, electronic devices जो है वो आ, बिल्कुल भी अलाउ नहीं है एग्जामिनेशन हॉल में। तो मैं आपको बता दूं प्रोसीजर इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का, तो उसके लिए जो है आपने आ, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करनी है, W W dot join Indian army dot N I C dot in पर जाना है। तो वहाँ से जो है आपने इस खुद को रजिस्टर करना है और वहीं से जो है आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है। उसके बाद अगर हम एग्जामिनेशन फ़ीस की बात करें तो इसमें जो है ढाई सौ रुपये पर कैंडिडेट रहेगा, वो भी मैं आपको साथ साथ में बता दूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो आपको ऑनलाइन जो है पेमेंट करनी है इसकी। तो उसके बाद अगर हम नीचे पोस्ट की बात करें, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें, तो सबसे पहले इसमें जो है अग्निवीर जनरल ड्यूटी आर्म्स है। इसमें जो है हाइट वो एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और चेस्ट जो है वो 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए। अब बात आती है इसकी क्वालिफिकेशन की, तो इसमें जो है क्वालिफिकेशन रहेगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं टेंथ पास जो है इसके लिए एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकता है। उसके बाद आप एज की अगर हम बात करें तो इसमें जो है सतारह से इक्कीस ईयर्स तक मिनिमम सेवनटीन और मैक्सिमम जो है वो ट्वेंटी वन ईयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हो। फिर इसमें साथ में नीचे आता है अग्निवीर टेक्निकल, इसमें भी सेम क्राइटेरिया यही है, बट क्वालिफिकेशन जो है इसमें डिफरेंट है।
इसमें जो है ट्वेल्थ मेडिकल वाला जो है वो अप्लाई कर सकता है, एज भी इसमें सेम ही रहेगी। उसके बाद अगर हम नीचे बात करें अग्निवीर क्लर्क की, तो इसमें भी जो है सेम ही क्राइटेरिया है, क्वालिफिकेशन भी सेम है, ट्वेल्थ पास वाला जो है इसके लिए एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकता है और इसकी जो age limit रहेगी वो सतारह से इक्कीस रहेगी। उसके बाद अग्निवीर ट्रेड्समैन टेंथ पास, तो इसके लिए जो है खाली टेंथ पास वाला अप्लाई कर सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लास टेंथ सिंपल पास, तो जिसने भी टेंथ किया है वो इसके लिए एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकता है। एज जो है इसके लिए सतारह होनी चाहिए मिनिमम और मैक्सिमम जो है वो इक्कीस ईयर्स होनी चाहिए। उसके बाद आता है अग्निवीर ट्रेड्स ट्रेड्समैन एट्थ पास, तो इसमें जो है एट्थ पास वाला एलिजिबल है, एट्थ पास वाला कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। एज भी इसकी सेम ही रहेगी और हाइट जो है इसमें होनी चाहिए एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर और चेस्ट जो है सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई है, तो मैं आपको एक सब फिर से एक बार दिखा दूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे इसमें सैलरी की, वो भी मैं आपको बता दूंगा, उसमें भी हम पूरा डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप सैलरी भी दी गई है। फर्स्ट ईयर का पैकेज आपका रहेगा तीस हज़ार, सेकेंड ईयर का रहेगा तैंतीस हज़ार और थर्ड ईयर का छत्तीस हज़ार पाँच सौ रहेगा, फोर्थ ईयर का जो है चालीस हज़ार रहेगा। तो इन हैंड जो है आपको फर्स्ट ईयर में इक्कीस हज़ार मिलेगी, सेकंड ईयर में तीस हज़ार, थर्ड ईयर में पच्चीस हज़ार और फोर्थ ईयर में जो है आपकी अट्ठाईस हज़ार रहेगी। तो इसका जो टोटल पैकेज है वो यहाँ पे दिया गया अप्रॉक्सीमेटली टेन पॉइंट फोर लाख है इसका टोटल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो फिर अगर हम इसमें फ़िज़िकल फ़िटनेस की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच मिनट तीस सेकंड में आ, इसके जो है आपको टेन पुल अप टेन पुशअप्स करने हैं, इसके फोर्टी मार्क्स हैं। ग्रुप सेकंड में भी इसी तरह दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद इसमें मतलब एट्थ पास के लिए मैं बता दूंगा उसके लिए डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से, डोमिसाइल होनी चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट होनी चाहिए, रिलीजन सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट, उसके बाद अनमेरिड सर्टिफिकेट तो और रिलेशनशिप सर्टिफिकेट। ये आपको जो है इसके लिए डॉक्यूमेंट्स ज़रूरी होनी चाहिए। जो भी एट्थ पास वाला अप्लाई करेगा उसके लिए डॉक्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसी तरह यहाँ पर आप पूरी नोटिफिकेशन देख सकते हैं। जिसने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन नहीं किया है वो जल्द से जल्द ज्वाइन करें और जिसको भी इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट होगा वो अपना डाउट जो है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है व्हाट्सएप ग्रुप की, वहाँ से क्लियर कर सकता है। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई जॉब अपडेट के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।